नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak digital और मैं हूँ आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोटी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
हंगामा कुछ इस कदर है कि उसकी आँच यूँ लगता है कि अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग रूप में फैल रही है। हल्द्वानी में चिराग जो कुछ हुआ, मुख्यमंत्री ने तो सीधे कहा कि जो उपद्रवी हैं देखते ही गोली मारने तक के आदेश मुख्यमंत्री ने दिए और काफी समय के बाद लगा कि कहीं पर इस तरीके का कुछ हो रहा है तो वहां पर बड़ा कठोर डिसीजन लिया गया, देखते ही गोली मारने के आदेश। बरेली में आज हंगामा जिस तरीके से हजारों लोग सड़कों पर उतर आए गिरफ्तारी के विरोध में, कलकत्ता में भी इसी तरीके की चीज़ें वहां पर भी हो रही है। लेकिन हम हल्द्वानी पर आते हैं। हल्द्वानी में जिस तरीके से स्थिति उत्पन्न हुई, एक क्या इंटरनल फेलियर भी है इंटेलिजेंस का कि सूचना नहीं थी इस पैमाने पर चीज़ें इस तरीके से करवट ले सकती हैं? ये ठीक है कि बाद में प्रशासन हरकत में आया और सारी चीज़ों को, जो नैनीताल की डीएम है उन्होंने भी कहा कि नहीं नहीं सब चीज़ें ठीक हैं।
देखिए, इंटेलिजेंस फेलियर तो अनूप होता ही है जब ऐसी घटनाएँ होती है, लेकिन ये इतनी जल्दी होती है और इतने आ, कम वक्त में बहुत सारी चीज़ें हो जाती है कि उसको संभाल पाना असंभव सा हो जाता है।
हम्म।
मुझे याद है दिल्ली में दंगे हुए थे, पाँच मिनट के अंदर हर जगह कॉल आनी शुरू हो गई थी।
हम्म। हम्म।
ठीक ऐसे ही हुआ कि जब हल्द्वानी में शुरू हुआ, एक धार्मिक स्थल को तोड़ने की बात आई, उसके बाद एकदम हंगामा इतना ज़्यादा हो गया कि पत्थरबाजी हुई, आगजनी होने लग गई, सरकारी जो बसों में आग लगानी शुरू हो गई और एकदम बिल्कुल ऐसा लगा लॉ एंड ऑर्डर जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इसमें मुझे ये लगता है कि दो लोगों की इसमें मौत हुई अभी तक जो खबर आ रही है, सीएम ने तो बहुत सख्त निर्देश दे दिए हैं और कर्फ्यू भी लगा गया है, वहाँ इंटरनेट सेवा भी प्रभावित है।
हम्म। हम्म।
कहने का मतलब यह है कि ये जिनकी भी गलती है, नेचुरली सीसीटीवी में बहुत सारी चीज़ें साफ हुई हैं, उनके खिलाफ एक्शन होगा आने वाले वक्त में। लेकिन आपका जो आ, सरकार का, किसी भी सरकार का इस तरह के दंगों में जो रोल होता है वो ये होता है कि वो कितनी जल्दी उसको काबू कर ले, वो सबसे बड़ी जीत है। देखिए अब हो गया एक चीज़ और पाँच मिनट के अंदर हर जगह से कॉल आ रही है, पुलिस कब तक पहुंचेगी किसी भी जगह पर, किस जब तक पहुंचेगी तब तक बहुत कुछ बिगड़ चुका होगा।
हम्म। हम्म।
तो ठीक मुझे लगता है यही हालात रहे होंगे, क्योंकि इसको मैंने कंपेयर किया जब दिल्ली में जिस तरह के हालात थे उसमें भी यही था।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन अब जैसे न्यूट्रलाइज किया, अब आगे कोई ऐसी स्थिति पैदा ना हो, आगे जो दोषी हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो। जो इसमें दिख रहे हैं सीसीटीवी फुटेज में पत्थरबाजी करते हुए, आगजनी करते हुए, पुलिस वालों तक को मारा है, आप सोचिए कितने पुलिस वाले इसमें जख्मी हुए हैं, पत्रकार को कोशिश हुई है, आप बताइए कई जगह पत्थरबाजी हुई है।
अरे पत्रकार को जिंदा जलाने की कोशिश हुई है इस लेवल। हाँ।
तो ये जब ये सारी चीज़ें होंगी तो नेचुरली एसडीएम से भी मारपीट हुई है, ये भी जानकारी निकल कर आ रही है।
हम्म। और सीएम ने तो हम्म। हम्म।
तो आप सोचिए मल्टीपल चीज़ें मल्टीपल तरीके से हो गई एकदम। और प्रशासन का इसको फेलियर से ज़्यादा मुझे लगता है कि जो काबू किया जिस तरह से उत्तराखंड सरकार ने, ये अपने आप में काबिल तारीफ है।
हम्म। हम्म। नहीं बिल्कुल। और जो CM Dhami उन्होंने कहा कि कानून अपना काम करेगा, इसमें जिन लोगों ने भी सरकारी संपत्ति जलाई है या लोगों की संपत्तियाँ जलाई हैं, वाहन जलाए हैं, उनके सारे वीडियो फुटेज, फुटप्रिंट सभी उपलब्ध हैं, चेक किया जाएगा और उससे विधि सम्मत उस पर कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा जांच का विषय है, इतने सारे हथियार कहां से आए, कानून अपना काम करेगा। CM Dhami तो भरपाई की बात भी कर रहे हैं जो उपद्रवियों,
लेकिन इसमें एक चीज़ निकल कर आई है जो आपने लाइन पढ़ी, इतने सारे हथियार कहाँ से आ गए? अचानक कुछ भी होता है, अवैध हथियार निकल आते हैं।
तो यही तो मैंने शुरुआत में कहा ना, इंटेलिजेंस भाई ये सारी हम्म कौन पकड़ेगा?
तो ये इंटेलि आपको अगर हथियारों की सप्लाई हो रही है, कहीं हथियार पहुंच रहा है, कौन पकड़ेगा?
ये प्रशासन पकड़ेगा ना, पुलिस का फेलियर है ना।
ये तो काम पुलिस का है ना।
आप, आप अगर अचानक से नहीं चिराग, अचानक से देखिए एक अवैध अतिक्रमण, एक जो धार्मिक स्थल था उसको तोड़ा गया और ये कार्रवाई वहां पर चल रही है, अभी भी रुकी नहीं है।
इस सेंस में देखिए
जो अवैध अतिक्रमण है जहां जहां जिन परिस्थितियों में उन पर एक्शन लिया जा रहा है, ये एक बात है। लेकिन जब इस तरीके के किसी स्थल को अवैध अतिक्रमण के आदेश पर जब तोड़ा जा रहा है तो उसके बाद परिस्थिति कैसी उत्पन्न हो सकती है, क्या इसकी जिम्मेदारी से सुनिश्चित करना पुलिस का काम नहीं? फेलियर तो है ना इस लेवल पर। अगर इतने हथियार वहां पर आ गए, इतने तरीके से लोग वहां पर अचानक से तो नहीं कि अचानक घरों से लोग निकले और उन्होंने इस तरीके कांड कर दिया।
देखिए मुझे इसमें लगता है जैसे इस तरह के केसेस में जब हथियार आते हैं तो नेचुरली घरों में है लोगों के पास।
हम्म
अब घरों डोर टू डोर सर्च का काम तो पुलिस का ही है ना।
हम्म
अब एक टाइम तक जब ये सारी चीज़ें होती हैं तब डोर टू डोर सर्च भी होता है, ऐसा नहीं पुलिस सर्च नहीं करती, लेकिन वो कवायद कुछ वक्त के बाद खत्म हो जाती है।
हम्म हम्म ठीक है।
इसके लिए डेडिकेटेड टीम की ज़रूरत है, इसके लिए अतिरिक्त पुलिस बल की ज़रूरत है जो स्पेसिफिक वर्क करे।
हम्म
फॉर एग्जांपल एक टीम होती है जो ड्रग्स पर काम करती है, एक टीम होती है जो साइबर फ्रॉड पर काम करती है, एक टीम होती है जो अवैध असले जहां से आ रहे हैं उन पर काम करती है, एक टीम होती है जो नारकोटिक्स कंट्रोल चेक करती है, एक टीम होती है जो हिस्ट्री शीटर्स पर नजर रखती है।
हाँ। हम्म
तो दिल्ली पुलिस या कोई भी पुलिस अगर आप बात करें, इतनी ज़्यादा इक्विप्ड नहीं है और इतने ज़्यादा पुलिसकर्मी नहीं है कि इतनी ज़्यादा जिम्मेदारियां उनको दे दी जाए। आप किस किसी एक पुलिस वाले के ऊपर कितना बर्डन डालेंगे? आप ये सोचिए ना कि आप बर्डन पे बर्डन डालते जाएंगे।
लेकिन पुलिस का पुलिस पुलिस का खौफ तो होना चाहिए ना।
हम देखिए कोस रहे हैं वो एक अलग बात है।
पुलिस का खौफ नहीं होता है, इसीलिए जैसे आज नजफगढ़ में दिन दहाड़े घुस के गोली मार दी सलून, पुलिस का खौफ नहीं होता तभी बदमाश इस तरीके की चीजें करते हैं ना, चाहे वो हल्द्वानी हो, चाहे आज बरेली में हजारों लोग सड़कों पर उतर आए, चाहे कानून है, कानून है, लेकिन खौफ नहीं है।
खौफ ये देखिए कानून तो है, कानून तो है, कानून फिर सबको पता है कानून तोड़ बात आपकी,
खौफ ये जो जो डिसीजन था सीएम का कि जो उपद्रव कर रहा है तुरंत वहां पर उसको गोली मारने का, इससे एक खौफ पैदा होता है।
क्योंकि ये कानूनन ये ऐसा हो, ये अब जब कर्फ्यू लगाती है सरकार तो ये एक सरकार के पास एक राइट है, वो कर सकती है काम ये।
लेकिन हाँ हम्म हाँ।
लेकिन एक आम परिस्थिति में थोड़ी किसी को गोली मार दोगे आप।
हम्म
फॉर एग्जाम्पल अगर उपद्रवी है उसको एज पर लॉ ही ट्रीट करोगे ना, लेकिन यहाँ एक स्पेशल प्रिविलेज मिलती है क्योंकि अगर लॉ एंड ऑर्डर का इशू हो गया, वहां पर ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल अव्यवस्था फैल गई है, जंगल राज कायम हो रहा है, लोग कुछ भी करे जा रहे हैं, तो तो कैसे कंट्रोल किया जाएगा उस समय, उस वक्त उनको इसी तरह कंट्रोल किया जाएगा जैसे। लेकिन आपने एक वैलिड पॉइंट रेज किया कि असले कहाँ से आ रहे हैं।
हम्म
वही सवाल है कि भाई इंटेलिजेंस फेलियर, आप देखिए दोष देने को हम दो मिनट में दोष दे देते हैं, लेकिन आप टेक्निकलिटी समझिए। अतिरिक्त पुलिस बल का होना जरूरी है, वहां डेडिकेटेड वर्क देने की जरूरत है, वहां पर प्रॉपर प्लानिंग की जरूरत है। उसके बाद अगर पुलिस की गलती आए तो हम उसको पकड़ेंगे भाई इसके लिए।
अरे ये भी तो सुनिश्चित सरकार करेगी ना। लेकिन इसमें उत्तराखंड में हल्द्वानी में जो हुआ, जो हिंसा भड़की, उसमें अब तक जो डेटा है तकरीबन पाँच लोगों की मौत की उसमें खबर आ रही है। सौ से अधिक पुलिसकर्मी इसमें घायल हुए हैं। इसके अलावा संपत्ति को नुकसान हुआ है, जिसमें निजी संपत्ति भी है, जिसमें सरकारी संपत्ति भी है। हालाँकि मुख्यमंत्री धामी ने साफ कहा है कि उपद्रवियों की पहचान की जा रही है, वीडियो फुटेज मौजूद हैं और ये जो नुकसान हुआ है इसकी भरपाई भी उपद्रवियों से की जाएगी। थोड़ा थोड़ा जो योगी मॉडल है,
बिल्कुल आपने ठीक कहा और तरीका यही होता है कि आप जितना ज़्यादा जैसे जब कोई इस तरह को ज़्यादा से ज़्यादा एफआईआर दर्ज कीजिए, आरोपियों को पकड़िए, उनको दोष उनको जो है तुरंत कोर्ट के समक्ष पेश कीजिए ताकि एक डर तो पैदा हो, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता।
बिल्कुल डर बहुत जरूरी है, वरना ऐसे तो कोई भी उपद, ऐसे तो कोई भी हंगामा कर रहे हैं, चाहे वो इस इधर के हों, चाहे उधर के हों, चाहे किधर के भी हों।
तो ठीक है, आप आप करिए उपद्रव, आप समझे नहीं, अगर आप उपद्रवी आपने करा, उपद्रव मचाया तो आपको सजा मिलेगी, पकड़े जाओगे आप, आज निकल पकड़े जाओगे, सीसीटीवी में सब कुछ आता है, आजकल हर जगह सीसीटीवी है, थोड़ी कि जहाँ आपने या उपद्रवियों ने जो
हम्म हम्म बिल्कुल। उपद्रव को संक्षेप में जो लब्बोलुआब है, उपद्रव को कहीं भी किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। अगर कोई विरोध है तो विरोध करने का अपना एक संवैधानिक तरीका है, नहीं पता है तो पता करिए और उसके बाद विरोध करिए। लेकिन अगर आप उपद्रव करेंगे तो उपद्रव करने वालों के लिए जो मुख्यमंत्री धामी ने कहा वो बात बिल्कुल जायज है कि जो उपद्रव करेगा उसको तो सजा मिलेगी।
नहीं, लेकिन एक चीज़ मैं इसमें ठीक है, मैं यह बात आपकी मान रहा हूँ, लेकिन एक बात बताइए, आपने कहा कानून सम्मत तरीका है अगर आपको करना है, बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन सवाल ये उठता है जब सरकार सुने ना तो एक आदमी क्या करे? मैं ये नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि देखिए देखिए इसमें एक थिन लाइन है, मैं ये नहीं कह रहा हिंसा करे वो आदमी, नहीं, लोकतांत्रिक तरीका तो फिर भी आपको अपनाना ही पड़ेगा ना।
वो तो मणिपुर में हो ही रहा है। हाँ हाँ हम्म हम्म हाँ
शाहीन बाग में आप बैठ गए थे, वो लोकतांत्रिक तरीका ही था ना, वहां आपने हंगामा तो नहीं किया था ना, लेकिन इसमें सरकार की जवाब उठा दिए गए थे, लेकिन वो कोरोना काल जब आया, कहने का मतलब यह है कि जब सरकार सुनने को तैयार नहीं है तो बहरों को सुनाने के लिए क्या करना पड़ता है सबको पता है।
शाहीन बाग से भी तो उठा दिए गए। हाँ ठीक है,
लेकिन मैं या ये नहीं कह रहा कि आप ये करिए, लेकिन सरकार की जवाबदेही तय हो, आम आदमी की जवाबदेही तय हो।
हम्म ठीक है, हम्म ठीक है,
ये दोषारोपण से कुछ नहीं होगा कि हम दोषारोपण सरकार पर एक मिनट में कर दें या सरकार जो है वो कर दें कि भाई ठीक है आपने अच्छा डिसीजन लिया, आप पहले कर लीजिए, आप असले असला जो मिल रहा था उसी को पहले कंट्रोल कर लेते हैं।
हम्म बिल्कुल। लेकिन जो अवैध अतिक्रमण था, मुख्यमंत्री धामी ने खुद कहा कि कोर्ट के निर्देशानुसार अतिक्रमण विरोधी अभियान चल रहा है। प्रशासन ने लोगों को बहुत पहले ही सूचित किया था। प्रशासन पर पेट्रोल बम, पत्थरों से हमला किया गया, आगजनी हुई है। कुछ लोगों ने उत्तराखंड में तनाव पैदा करने की कोशिश की। कानून इसके खिलाफ पूरी सख्ती से निपट रहा है, ये बात उन्होंने कही है। लेकिन फिर भी जो हुआ ये नहीं होना चाहिए था। विरोध का संवैधानिक तरीका होता है। उपद्रव को 21वीं सदी का भारत अब सहन करने की स्थिति में नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj tak digital.